चलिए। चलिए एक क्वेश्चन करिए, लास्ट क्वेश्चन कौन सा कराए थे, है एक बार देखिए तो लास्ट क्वेश्चन जो कराए थे थ्री एक्स पर पावर फोर वाला क्वेश्चन था। चलिए यहाँ पर find all point of local maxima and minima, F x बराबर जो है क्वेश्चन लिख लीजिए, find all point of local maxima and minima, find all point of local maxima and minima of the function f given by of the function f given by fx is equal to 2x cube minus 6x square। अब देखिए इसको आपको सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से करना है, ठीक है, इसको आप सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से क्वेश्चन को करिए, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से इस क्वेश्चन को करिए। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से करा दिए थे, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से इसको करना नहीं हुआ था, हम बोले थे अभी अपलोड कर देंगे वो, ठीक है। अच्छा वो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, ये भी रिकॉर्ड हो रहा है, ये भी देख लीजिएगा आप लोग। कितना टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया हुआ है, सारा ऑब्जेक्टिव तो हो ही गया होगा। कितना आ जाएगा नंबर, सारा बन गया था। लीनियर प्रोग्रामिंग वाला तो अभी तो हुआ नहीं है। अच्छा, इसके बाद इंटीग्रेशन और हम लोग उसी पे आ जाएँगे, ठीक है। हाँ तो इसके बाद इंटीग्रेशन पे ही आएँगे हम लोग। इसमें जो है कुछ और चैप्टर से भी आपका नहीं दिया गया है, रिलेशन एंड फंक्शन वाला से भी क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये पैटर्न जो है आप ये बोलेंगे कि इसके बेसिस पे जो है हम ये कर लें, तो ऐसा नहीं है, ठीक है।
देखिए बिहार बोर्ड का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिएगा ना तो उसमें भी आपको छह नंबर डाला हुआ है। लॉन्ग वाला क्वेश्चन में जो है एओडी से क्वेश्चन डाला हुआ है तो हर बार वेरी कर जाता है। चलिए अब ये बताइए, सबसे पहले चलिए ध्यान दीजिए इधर। चलिए ठीक है, बनाइए, एक मिनट समय ले लीजिए। सबसे पहले हमको किससे टेस्ट करना है? सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से। क्या करेंगे सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट के लिए? पहला काम क्या करते हैं? एफ डैश एक्स निकालते हैं। देखिए फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से जाना हो या सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से, पहला काम तो आपको क्या करना है, एफ डैश एक्स निकालना है। अब एफ डैश एक्स इसका डेरिवेटिव करेंगे, बताइए कितना आ जाएगा? टू एक्स क्यू, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा? सिक्स एक्स स्क्वायर, इसका क्या हो जाएगा? ट्वेल्व एक्स प्लस क्या हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा, यही होगा ना। अब इसके बाद क्या बताए थे कि इसको जीरो के बराबर करना है। अब इसको जीरो के बराबर करके आपको किसका वैल्यू निकालना है? एक्स का वैल्यू निकालना है। तो six x square minus twelve x plus six बराबर जीरो, यहां से सिक्स कॉमन ले लेते हैं तो कितना आ जाएगा? X square minus two x plus one बराबर जीरो। इधर मल्टीप्लाई है, उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा? X square minus two x plus one बराबर क्या होगा? जीरो। यहां से क्वाड्रेटिक फैक्टराइज कर लीजिए, या ये सीधे जो है ना एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर भी है, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा? वन होगा। ये पहली बार हम लोग किए थे, एक्स बराबर क्या आया। देखिए आपको फर्स्ट डेरिवेटिव या सेकंड डेरिवेटिव जाना हो, यहां तक तो आपको करना ही करना है, ठीक है। अब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट होता है तो क्या करते हैं, जो भी मेरा क्रिटिकल पॉइंट होता है उसको लेफ्ट में एफ डैश एक्स का वैल्यू निकालते हैं और उसके राइट में। अब वन से अब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में क्या करते हैं, वन से कोई छोटा वैल्यू ले लेते हैं, जैसे जीरो रखकर किसमें देख लेते हैं, एफ डैश एक्स में। अब बताइए वन से छोटा जीरो रखेंगे एफ डैश एक्स में तो क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। मतलब सिक्स का मतलब क्या होता है, पॉजिटिव ही होगा ना, पॉजिटिव होगा तो प्लस लेंगे। अब वन के आगे वैल्यू लेंगे तो वन के आगे वैल्यू लेंगे, कुछ भी ले लीजिए टू। अब टू लेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस ही आएगा। अब बताइए प्लस ले प्लस हो रहा है तो यहां पर क्या बताए थे, प्लस ले प्लस हो या माइनस ले माइनस हो तो पॉइंट ऑफ क्या होता है, इन्फ्लेक्शन होता है, ठीक है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होता है। अब इसी को डबल डेरिवेटिव से हमको चेक करना है। तो डबल डेरिवेटिव के लिए क्या बताए थे, इसके बाद आपको करना क्या है, जो भी आप डिफरेंशिएट करके निकाले हैं ना इसको फिर से डिफरेंशिएट कर लीजिए। अब f f double dash x कितना हो जाएगा, सिक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, ट्वेल्व एक्स हो जाएगा, और इसका डिफरेंशिएशन कितना होगा, माइनस बारह। ये हो गया। अब यहां से क्या करना है कि जो भी आपका क्रिटिकल वैल्यू आया है ना पॉइंट, उसको इसमें रखना है, ठीक है। अब क्रिटिकल पॉइंट को रखेंगे। अब देखिए जिन लोगों को दिक्कत है ना तो देख लीजिएगा पूरा वीडियो, ठीक है।
एफ डबल डैश यहाँ से एक्स के जगह पर वन रख लेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व इंटू वन माइनस कितना आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर कितना आ जाएगा, बारह। अब बताइए बारह माइनस बारह क्या आ गया, जीरो। अब जब भी double derivative less than zero होता था तो पॉइंट ऑफ MAXIMA होता था, ग्रेटर देन जीरो होता था तो पॉइंट ऑफ MINIMA होगा, लेकिन ये किसके बराबर आ गया, जीरो के बराबर। जीरो के बराबर होगा तो कौन सा टेस्ट जाएँगे, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट यहाँ पर किए तो क्या आ गया, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। तो हम ये बोल देंगे कि वन पे ना ही MAXIMA आएगा ना ही MINIMA होगा, one is the point of क्या होगा, इन्फ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक है। One is the point of inflection. हाँ तो जाइए बात करिए बाहर। तो वन किस कौन सा पॉइंट हो गया, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो गया। किसी को डाउट है तो बताइए इसमें। हाँ क्या डाउट है, क्या बोलिए, एक बार पूरा देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वीडियो पूरा देख लीजिएगा, और ये भी रिकॉर्ड हो ही रहा है, इसको भी वापस फिर देख लीजिएगा फिर, ठीक है ना, क्योंकि पूरा वो डबल डेरिवेटिव वाला एक्सप्लेन किए हैं। फिर भी बता देते हैं डबल डेरिवेटिव में क्या, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, इस वाले फंक्शन को फिर से डिफरेंशिएट करना है। हाँ एक बार ये सिंगल तो सबके लिए करना है, single derivative test, first derivative test. देखिए फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट क्यों करते हैं हम लोग, क्रिटिकल पॉइंट निकालने के निकालने के लिए करते हैं, ठीक है। हम ये पता करते हैं कि क्रिटिकल पॉइंट पर कहां लोकल MAXIMA होगा या लोकल MINIMA होगा। पहला डेरिवेटिव कर लिए, एफ डैश एक्स कर लिए, अगला स्टेप क्या करना है, एफ डैश एक्स जीरो के बराबर करना है, और यहां से किसका वैल्यू निकाल लेना है, एक्स का वैल्यू। अब एक्स का जो वैल्यू है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिटिकल पॉइंट। जिस पॉइंट पर एफ डैश एक्स जीरो होता है, एफ डैश एक्स जीरो कहां पर होगा, एक्स बराबर वन पे होगा कि नहीं होगा, क्योंकि उसी पे ना निकाले हैं f dash x. F dash x जब जीरो के बराबर किए तो एक्स बराबर क्या आ गया, वन आ गया, तो वन क्रिटिकल पॉइंट हो गया। लेकिन वन तो ठीक है क्रिटिकल पॉइंट है, लेकिन वन पर क्या होगा, MAXIMA होगा, MINIMA होगा, या कोई MAXIMA MINIMA ही नहीं होगा। तो इसके लिए अब काम क्या करना है, एक तो यहां से फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट करते हैं और दूसरा कौन सा हो गया, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। अब यहां पर क्या है, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में जो भी क्रिटिकल पॉइंट है, यहां पर वन क्रिटिकल पॉइंट है, इसमें तो दिक्कत नहीं होगा ना फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में, दिक्कत होगा सेकंड में। अब क्या करना है कि जो भी डिफरेंशिएट किया है ना उसको फिर से डिफरेंशिएट कर लीजिए। डिफरेंशिएट कर लिए, डिफरेंशिएट करने के बाद ये आएगा वैल्यू, आएगा कि नहीं आएगा? फंक्शन ये आएगा कि नहीं आएगा? अब इस फंक्शन में जो भी क्रिटिकल पॉइंट का वैल्यू आया, क्रिटिकल पॉइंट का वैल्यू क्या आया है? वन, उसको रखना है। यदि ये रखने पर डबल डेरिवेटिव का वैल्यू जीरो से छोटा हो गया तो वो पॉइंट जो क्रिटिकल पॉइंट जो रखे हैं ना, वो पॉइंट ऑफ MAXIMA होगा, और जीरो से बड़ा आ गया तो पॉइंट ऑफ MINIMA हो गया, और जीरो के बराबर हो गया तो यहां पर ये सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट फेल हो जाएगा जीरो के लिए। तो फिर हम कहां पर पहुंचेंगे? ये वाला इस पर, और इस पे तो देखे हैं क्या आया था, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आया था, तो जीरो क्या हो जाएगा? पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले तीन चार एग्जाम्पल और लिए हैं, उसको देख लीजिएगा आप लोग। वन होगा जिस क्रिटिकल पॉइंट पे होता है ना, वन किस पे आप चेक कर रहे हैं? ये जीरो आया है इसलिए ना पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हो गया, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कौन सा वैल्यू हो जाएगा? वन वाला वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग लैंग्वेज वाले प्रॉब्लम कर लेते हैं, ठीक है, लैंग्वेज वाले प्रॉब्लम कर लेते हैं। अब लैंग्वेज वाले प्रॉब्लम में थोड़ा सा कुछ वैल्यू आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे खासकर जो होता है वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, ठीक है, कर्व सरफेस एरिया क्या होता है सिलेंडर का, टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज जो है ध्यान रखिएगा आप लोग। जैसे एक क्वेश्चन है, find two positive number, find two positive number, find two positive number whose sum is 15, whose sum is 15 and sum of whose square is minimum, and sum of whose square is minimum. देखिए आपको क्या पता करना है, क्वेश्चन पढ़िए, फाइंड टू पॉजिटिव नंबर, दो पॉजिटिव नंबर पता करना है जिसका सम क्या है 15 है और उसका स्क्वायर का सम क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। आप खुद ये बताइए कि दो पॉजिटिव नंबर जो है, फाइंड टू पॉजिटिव नंबर जिसका सम आपका 15 है और जिसका स्क्वायर का सम क्या करें तो मिनिमम आ जाए। अच्छा, दोनों पॉजिटिव नंबर क्या हो सकता है, एक तो ये भी हो सकता है एक और 14 आ जाए, ये भी हो सकता है ना, तीन बारह आ जाए, दो तेरह आ जाए, चार ग्यारह आ जाए, पाँच दस आ जाए, सात आठ आ जाए, नौ छः, ये बहुत सारे होंगे कि नहीं होंगे दो पॉजिटिव नंबर का। लेकिन हम, हमको वो नंबर पता करना है जिस दोनों का स्क्वायर का सम क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। जैसे आप देखिए वन का स्क्वायर क्या होता है वन, फोर्टीन का स्क्वायर क्या होता है वन नाइनटी सिक्स, तो ये क्या सम आ गया वन नाइनटी सेवन आया कि नहीं आया। थ्री का स्क्वायर क्या होता है थ्री का स्क्वायर क्या होगा? नाइन। ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा? आप देख ले सकते हैं यहाँ पर 153 आया कि नहीं आया, तो इससे तो मिनिमम ये आ गया। तो वो नंबर पता करने हैं, ठीक है ना, कि जिसका सम पंद्रह होगा, कौन सा ऐसा नंबर होगा कि जिसका सम करें तो पंद्रह आ जाए, लेकिन उसका स्क्वायर का सम क्या हो, मिनिमम हो। क्लियर हुआ? क्वेश्चन ये है। तो देखिए आपको एक एक स्टेप देखते हैं कैसे इसको सोल्व करेंगे। सबसे पहले जो है आपको क्या बताया, क्या है जो दिया है कंडीशन, उसको लिख लीजिए। आपको बताना है कि दो पॉजिटिव नंबर पूछा गया है। मान लेते हैं कि एक नंबर एक्स है और दूसरा नंबर क्या है, वाई। दो पॉजिटिव नंबर ले लिए। अब ये दिया है कि ये दोनों नंबर का सम कितना दे रखा है, पंद्रह। ये कंडीशन आपको गिवन है, गिवन है ना, यही ना कंडीशन दिया हुआ है कि दो पॉजिटिव नंबर का सम है। अब आपको क्या करना है कि इन दोनों नंबर का स्क्वायर क्या करना है, मिनिमम करना है। इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एस स्क्वायर, और इसका स्क्वायर करेंगे तो ठीक है। अब यही स्क्वायर जो है, दोनों नंबर का स्क्वायर, इसी को हमको क्या करना है, मिनिमम करना है। अब जिसको मिनिमम करना है उसको कुछ मान लीजिए, इसको क्या मान लें, एस मान लें, कुछ भी मान सकते हैं। एस बराबर क्या मान लेते हैं, X square plus Y square. X square plus Y square को मिनिमम करना है या हम बोल सकते हैं एस को मिनिमम करना है, यही चीज है ना। अब देखिए जब भी आपको, अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे, यही मिनिमम और मैक्सिमम में वैल्यू तो पढ़ रहे हैं। मिनिमम करना हो या मैक्सिमम वैल्यू पूछे, पहला स्टेप जो करना है ना आपको, डिफरेंशिएट करना है। मिनिमम वैल्यू पूछे या मैक्सिमम, आँख बंद करके पहला काम क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है। अब सवाल है कि इस एस को तो डिफरेंशिएट करना है, लेकिन किसके रिस्पेक्ट में करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में या वाई के रिस्पेक्ट में? सवाल ये भी तो हो सकता है किसके रिस्पेक्ट में करें। तो देखिए अभी आपके पास कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं। अब इस दो वेरिएबल को आपको एक सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब सिंगल वेरिएबल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो उसी के लिए आपको इंफॉर्मेशन दे रखा है। ये अभी जो है ये टू वेरिएबल में है, अब इसको किसमें कन्वर्ट करना है, वन वेरिएबल में कन्वर्ट करना है। और वन वेरिएबल में कैसे कन्वर्ट करेंगे उसके लिए आपको एक इंफॉर्मेशन दे रखा है। X प्लस वाई किसके बराबर है, पंद्रह के बराबर। तो यहां से y या x निकाल लेते हैं, y निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, y बराबर फिफ्टीन माइनस एक्स। अब इसके जगह पर रख लेंगे तो x स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस एक्स का स्क्वायर। होगा कि नहीं होगा, क्लियर हुआ? अब यहां से बताइए, पहले इसी को सिंप्लीफाई कर लेते हैं तब डिफरेंशिएट करेंगे। पहले इसी को कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर, ये क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। अब चाहे तो इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए या डायरेक्ट डिफरेंशिएट भी कर सकते, डायरेक्ट डिफरेंशिएट कर लेते हैं, ठीक है।
अब अब ये सिंगल वेरिएबल में मेरा एस आ गया कि नहीं आ गया? आ गया ना? देख लीजिए, पहले एक्स और वाई था, अब सब में क्या आ गया? एक्स एक्स ही आ गया। अब इसको क्या कर लेंगे? डिफरेंशिएट। अब डिफरेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करेंगे? एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है? टू एक्स होता है ना? अब इसका डिफरेंशिएट करेंगे तो पहले पावर का डिफरेंशिएट कर लेते हैं, तो टू इंटू क्या आ जाएगा? फिफ्टीन माइनस एक्स, फिर अंदर वाला को करेंगे तो कितना आ जाएगा? माइनस वन। अब यहां से कितना आ जाएगा? Two x, two into minus thirty हो जाएगा ना, और प्लस कितना आ जाएगा? टू एक्स आ जाएगा। क्लियर हुआ? कोई दिक्कत? अब यहां पर यह बताइए कितना आ जाएगा करने के बाद? फोर एक्स माइनस थर्टी। पहला काम ये करना था। अब ये करने के बाद डिफ्रेंशिएट करने के बाद क्या करते थे? जीरो के बराबर। डिफ्रेंशिएट करने के बाद क्या करते थे? अब इसको जीरो के बराबर करेंगे। क्यों जीरो के बराबर करेंगे? क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए, ठीक है ना। तो फोर एक्स माइनस थर्टी को जीरो के बराबर करेंगे तो फोर एक्स बराबर क्या आ जाएगा? थर्टी। तो एक्स बराबर थर्टी बटा चार का मतलब क्या होता है? सेवन पॉइंट फाइव। अब हमको क्या चेक करेंगे? अब मेरे पास दो टेस्ट होता है, एक तो क्या होता है कि डबल डेरिवेटिव से भी जा सकते हैं, और सिंगल डेरिवेटिव में क्या करते थे हम लोग, एक उसको 7.5 के लेफ्ट और राइट में वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। अब क्या करिए, देखिए आपको ही करना है एग्जाम में। डबल डेरिवेटिव जो होता है, डबल डेरिवेटिव क्यों आया? क्योंकि सिंगल डेरिवेटिव में कभी-कभी क्या होता था, क्योंकि सिंगल डेरिवेटिव से भी क्वेश्चन को कर सकते हैं, सेम आएगा आंसर, जबकि ज्यादा वो अच्छा है, क्योंकि कहीं-कहीं सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट में कोई पॉइंट फेल होगा तो फिर आपको कहां जाना पड़ेगा, सेकंड में ही जा, फर्स्ट में ही जाना पड़ेगा। लेकिन सेकंड डेरिवेटिव आया फिर क्यों? देखिए किसी भी चीज को आसान करने के लिए होता है, कोई भी रिसर्च होता है तो, ठीक है। सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट इसलिए आया है कि कहीं क्या होगा कि फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में आपका कैलकुलेशन करने में थोड़ा टफ हो जाए, तो आप किस पर स्विच कर जाइए, सेकंड डेरिवेटिव पर। अब वही काम कर रहे हैं यहां पर सेकंड डेरिवेटिव, आप चाहें तो फर्स्ट भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आसान हो जाता है सेकंड डेरिवेटिव से करना। अब सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट कर, अच्छा क्यों करेंगे? क्योंकि हमको यह पता करना है कि ये वास्तव में पॉइंट ऑफ मिनिमा है या MAXIMA है, यही पता करने के लिए ना। अब बताइए क्या करेंगे, डबल डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आ जाएगा, डी टू। अब ये जो आया है ना D S by D x, यही आया है ना। अब जो सिंगल डेरिवेटिव जो किए हैं यहां पर, जो एक बार डिफरेंशिएट किए हैं, इसी को ना फर्दर डिफरेंशिएट किया जाता है। तो डी टू एक्स बाई क्या आ जाएगा, डी एक्स टू या डी एक्स स्क्वायर जो भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहां से करेंगे तो फोर आ गया। अब बताइए डबल डेरिवेटिव यदि पॉजिटिव आ गया तो पॉइंट ऑफ मिनिमा होता था, बताए थे ना, तो यानी कि ये पॉइंट ऑफ क्या हो जाएगा, यानी 7.5 क्या आ जाएगा, पॉइंट ऑफ मिनिमा आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? मतलब इस पॉइंट पर आपको कौन सा वैल्यू मिलेगा, मिनिमम मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिनिमा आता है तो मिनिमम मिलता है, MAXIMA आता है तो मैक्सिमम मिलता है। कैसे मिलेगा? इस पॉइंट का वैल्यू रख लेते हैं फंक्शन में तो आ जाता है, ठीक है। ये पॉइंट ऑफ मिनिमा आ गया, यानी कि x इज इक्वल टू क्या आ गया, 7.5। एक आपका मिल गया कि नहीं मिल गया मिनिमम नंबर? मिल गया ना। अब ये बताइए एक नंबर 7.5 है तो x का वैल्यू क्या आ गया, 7.5। तो आप बता सकते हैं दूसरा नंबर क्या होगा? दूसरा नंबर भी वही होगा। तो x बराबर क्या आ गया आपका 7.5, तो y बराबर क्या आ जाएगा 15 माइनस 7.5 किसके बराबर आ जाएगा? तो यानी कि दो जो पॉजिटिव नंबर की बात की जा रही थी, एक 7.5 होगा तो दूसरा भी क्या होगा, 7 पॉइंट क्या होगा, 5 ही होगा। आप देखिएगा कि जितना भी दो नंबर पॉजिटिव नंबर निकाल लीजिए ना, यही दोनों नंबर का स्क्वायर क्या आएगा, मिनिमम आएगा, एग्जैक्टली मिडिल में आएगा। 15 का आधा कितना होता है, उसी पे आएगा, ठीक है। 18 रहता तो कहाँ पे आता, 9 पे आ जाता। क्लियर हुआ? तो ये हुआ, ठीक है। किसी को दिक्कत इसमें? चलिए अगला क्वेश्चन करें। खुद पांच छह क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। आप लोग क्या करेंगे? चलिए एक क्वेश्चन थोड़ा सा और बढ़िया क्वेश्चन लेते हैं। Let AP and BQ, let question जो है इसको ले लेते हैं। Let AP and BQ be two vertical poles, two vertical poles at point, at points, आपको डायग्राम भी बना देते हैं, at points A and B, ठीक है। इफ एपी बराबर दिया है 16 मीटर, BQ बराबर दिया है 22 मीटर एंड AB बराबर जो दे रखा है, AB बराबर 20 मीटर है, then find the distance, Find the distance of a point, point R on AB from the point A, from the point A such that, such that RP square, such that RP square plus RQ square is minimum। ठीक है, अब खुद से डायग्राम बनाने की कोशिश करिए। देखिए यहाँ पर क्या दिया है कि AP and BQ क्या है, दो वर्टिकल पोल्स हैं जिनके लेंथ क्या क्या दे रखा है, 16 मीटर और 22 metre. Let AP and BQ जो है आपके टू वर्टिकल पोल्स से हैं, तो एक बना कौन छोटा है, एबी ना, एपी ना, तो ये आपका ए हो गया और ये क्या हो गया, पी हो गया। ठीक है, ये ए हो गया ना और ये क्या हो गया, पी हो गया। ठीक है, at point A and B, point A और बी पर दिया है ना, तो ए नीचे रहेगा और बी भी क्या रहेगा, नीचे रहेगा। ठीक है, एक मान लेते हैं कि पोल यहाँ पे है आपका, ये थोड़ा सा बड़ा होगा, ये पॉइंट कौन सा हो गया, बी हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, क्यू। इसका लेंथ कितना है, 16 मीटर, और इसका लेंथ कितना है, 22 मीटर दिया है। ए बी जो डिस्टेंस है वो कितना मीटर है, 20 मीटर दे रखा है। ठीक है, यहां पर दिया है कि find the distance of the point R on A B, find the distance of a point R on A B, मतलब आर पॉइंट को ए बी पे पता करना है, ए बी पर कहीं भी पॉइंट आपको पता करना है। ठीक है, अच्छा यहां पर ऐसे इसको थोड़ा आप ये बताइए, जैसे ये आपका क्या हो गया ए बी, तो आर तो कहीं भी हो सकता है, लेकिन आर का पॉइंट जो निकालना है ए बी पर कहां से निकालना है, कहां से निकालना है, ए से। मतलब कि जैसे ये आर पॉइंट ये है तो उसका डिस्टेंस ए से कितना होगा, यही निकालना है ना। अब देखिए आर तो बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं ए से, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। आर यहां भी हो सकता है, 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 आर यहां भी हो सकता है। लेकिन क्वेश्चन ये बताना है कि वो पॉइंट आपको पता करना है ए से जिसके कि, जिससे क्या हो कि RP square plus R Q square क्या आ जाए, मिनिमम आ जाए। अच्छा आर कहीं भी पॉइंट एक ले लेते हैं रैंडमली, यहां ले लें, कहीं भी ले सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आर पॉइंट ले लिए हैं, ठीक है। अब किसको मिनिमम करना है, मतलब आर पॉइंट जो है हमको वो पता करना है, कहां से पता करना है, ए से। मतलब आर पॉइंट का ए से कितना डिस्टेंस होगा जिसके लिए आरपी स्क्वायर और आर क्यू स्क्वायर क्या बन जाए, मिनिमम बन जाए। पहले तो ये ड्रॉ कर लेते हैं, ये आरपी हो गया और दूसरा क्या हो गया, आर क्यू हो गया। बड़ा गड़बड़ हो रहा है, वो तो हाँ है, चलिए ठीक है। RP square plus R Q square मतलब आर का पॉइंट होगा। देखिए आर तो कहीं जगह भी हो सकता है ना, लेकिन हमको वो आर पॉइंट पता करना है जिसके लिए RP square plus R Q square क्या आ जाए, मिनिमम। देखिए सबसे पहले जब भी आप इस तरह से लैंग्वेज वाले सोल्व करते हैं ना, तो सबसे पहले ये देखना है कि किसको मिनिमम करना है। मिनिमम करना किसको है, इसी को ना मिनिमम करना है। आ? पहला स्टेप तो ये देखिए क्वेश्चन में मिनिमम किसको करना है, मिनिमम किसको करना है, RP square plus R Q square को, उसको मिनिमम करना है। आप ये बताइए हमको पॉइंट निकालना क्या है, आर पॉइंट, आर ही पॉइंट निकालना है ना, कहां से निकालना है, क्या आ, आप तो क्या कर, कर लेते हैं, ए से मान लेते हैं कि इसका डिस्टेंस कितना मान लेते हैं एक्स, ये डिस्टेंस एक्स है तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 20 माइनस एक्स होगा कि नहीं होगा, होगा। अब बताइए जो मिनिमम जिसको करना है ना वो वैल्यू निकालिए। आरपी स्क्वायर, आरपी स्क्वायर कितना होगा, पोल जो होता है सीधे खड़ा रहता है तो यहां पर कितना डिग्री का एंगल बनेगा, 90 डिग्री का। अब बताइए आरपी स्क्वायर कितना आएगा, पहले तो निकालिए आरपी स्क्वायर, आरपी स्क्वायर कितना आ जाएगा, तो यहां से पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे ना, तो आरपी स्क्वायर कितना आ जाएगा, 16 का स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, आरपी स्क्वायर यही आएगा ना। अच्छा आर क्यू स्क्वायर कितना आ जाएगा, आर क्यू स्क्वायर कितना आ जाएगा बताइए, 22 का स्क्वायर प्लस 20 माइनस एक्स का स्क्वायर, यही आएगा ना। अब इसको सम को मिनिमम करना, इसी का सम को मिनिमम है ना, इसका सम कर लेते हैं, सम करेंगे तो कितना आ जाएगा, RP square plus R Q square कितना आ जाएगा, 16 square plus X square plus 22 square plus 20 minus X square. अच्छा ये चीज तो आपको, आप ये बताइए यदि इसको मिनिमम करना है, यदि ये मिनिमम है तो आप इसको क्या मान लेते हैं, सबसे पहले क्या मान लेते हैं, कोई वेरिएबल मान लेते हैं एस। अब एस बराबर क्या आ जाएगा, यही है, हम इसको पूरा सिंप्लीफाई नहीं करना चाह रहे हैं, यदि करना चाहें तो आप कर लीजिए, जोड़ लीजिए। सोलह का स्क्वायर कितना होता है, प्लस कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। बाईस का स्क्वायर कितना होता है, फोर एटी फोर होगा, प्लस ट्वेंटी माइनस कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर। फर्दर इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, four eighty four plus two fifty six कितना आ जाएगा, छः बा चार कितना हो गया, दस, आठ पाँच तेरह और एक कितना हो गया, चौदह, चार दो छः एक, सात सौ चालीस plus x square plus twenty minus x square. ये सिंप्लीफाई कर लिए। अब चूंकि इसको मिनिमम करना है तो पहला स्टेप क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे। किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो ds बाई dx करेंगे। देखिए ये तो कांस्टेंट टर्म है ना, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, प्लस, अब इसका डिफरेंशिएशन करेंगे two into twenty minus x into minus one. अब इसको लिख लेंगे टू एक्स बराबर कितना आ जाएगा, टू एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस है ना, तो माइनस माइनस चालीस प्लस टू एक्स, तो फोर एक्स माइनस कितना आ जाएगा। अच्छा ये भी लगता है कि बीच में ही आएगा ना। अब अगला स्टेप क्या करते हैं, जीरो के बराबर, जीरो के बराबर करते हैं कि नहीं करते हैं। अब ds बाई dx को, ds बाई dx को जीरो के बराबर करेंगे, जीरो के बराबर करेंगे तो कितना आया है, फोर एक्स माइनस फोर्टी किसके बराबर, जीरो, तो फोर एक्स बराबर कितना आ गया, फोर्टी, एक्स बराबर क्या आ गया, टेन। जब किसी भी फंक्शन को डिफरेंशिएट करने के बाद जब जीरो करते हैं और वहां से जो एक्स का वैल्यू आता है या जो भी आता है वहां पर जीरो एक्स आ सकता है, वाई जीरो आ सकता है, तो यहां से इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिटिकल पॉइंट। अब ये चेक करना है कि क्या ये पॉइंट जो है ये मिनिमम है या नहीं है, तो उसके लिए हमको करना क्या पड़े, करना क्या पड़ेगा। देखिए मिनिमम तो होगा ही ना, क्वेश्चन ही बोला गया है कि मिनिमम है तो मिनिमम तो हो रहा, लेकिन आपको बोर्ड में दिखाना पड़ेगा उसको कि वास्तव में मिनिमम है या नहीं है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, डबल डेरिवेटिव कर लेते हैं, कर लें डबल डेरिवेटिव। तो डबल डेरिवेटिव करेंगे तो क्या होगा, जो भी ds बाई dx आया है उसी को ना फिर से डिफरेंशिएट करेंगे। तो ds बाई, अब d, ds बाई dx किसके बराबर आया था, फोर एक्स माइनस। आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो वो जो टेन के लेफ्ट और राइट में भी जा सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। देख लीजिए यहां पर दस ले लिए, दस से एक कम वैल्यू किसमें रखेंगे, एफ डैश एक्स में रखेंगे। दस ले एक कोई भी कम वैल्यू ले लीजिए, क्या होता है, नौ। हाँ ठीक है, जो भी ले लीजिए, नौ ले लीजिएगा तो और ज्यादा। नौ इंटू छत्तीस माइनस चार क्या आ जाएगा, माइनस आएगा कि नहीं आएगा, एक दस ले ज्यादा वैल्यू ग्यारह ले लेते हैं, पॉजिटिव आ जाएगा। जब माइनस ले प्लस जाते हैं तो पॉइंट अब क्या बनता है, मिनिमा बनता है, बनता है कि नहीं, मिनिमा बनता है। अब चलिए डबल डेरिवेटिव से भी देख लेते हैं, दोनों से देख लेते हैं।
D two x by d x two हुआ कि नहीं हुआ? पॉजिटिव है या नेगेटिव? पॉजिटिव, मिनिमा होगा। तो यानी कि x जो, x जो पॉइंट आया ये पॉइंट ऑफ मिनिमा हुआ कि नहीं हुआ? तो हमको वही पॉइंट पता करना है ना कि जिसके लिए मिनिमम आ जाए। तो आप ये बताइए x बराबर क्या आ गया आपका? दस आ गया। ये पॉइंट क्या हो गया? मिनिमा आ गया ना। तो इस पॉइंट पर जो होगा आपका क्या आएगा, यही पॉइंट पर इसका मिनिमम वैल्यू आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? X is equal to four पे क्या होगा, इस एक्सप्रेशन का क्या आएगा आपका मिनिमम वैल्यू आएगा। किस पे? X बराबर तो चार बोल रहे हैं या दस, ये तो ठीक है, ये पॉइंट नहीं होगा। ये वाला जो है कौन सा पॉइंट की बात की जा रही है? टेन के। तो टेन जो होगा वो क्या आ जाएगा, पॉइंट ऑफ मिनिमा आ जाएगा। मतलब कि x बराबर दस जो है ना वो पॉइंट है जिसके लिए ये एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, मिनिमम बन जाएगा। तो वही पॉइंट पता करना है। तो x बराबर क्या आ जाएगा, दस। तो यानी कि आर पॉइंट जो होगा वो ए से कितने डिस्टेंस पर होगा, दस का डिस्टेंस। बीस से भी पूछा जाता तो उतना ही होता, ठीक है ना। तो हम लिख सकते हैं distance of point R from A is equal to, metre है या सेंटीमीटर, मीटर है, तो क्या लिख लेंगे, टेन मीटर। सबसे पहले आपको देख लेना है कि मिनिमम है या मैक्सिमम। मिनिमम है तो वो लिख लीजिए, इसके बाद डिफरेंशिएट करिए, जीरो के बराबर करिए, क्रिटिकल पॉइंट निकालिए, उसके बाद या तो आप सिंगल डेरिवेटिव पर जाइए या डबल डेरिवेटिव करके देख लीजिए, ठीक है। यही बस आपको काम करना है हर क्वेश्चन में। हाँ? अरे वाह, क्या हुआ, वो कौन है वो? अरे देखिए तबीयत खराब है तो फिर इसमें क्या कर रहे हैं, जाइए उधर सोइए। हाँ देखिए क्लास में यदि <laughs> एक और क्वेश्चन करिए, ट्रापेजियम वाला भी बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
If the length of three sides of trapezium, if the length of three sides of trapezium, if the length of three sides of trapezium other than base are equal, other than base are equal, ठीक है, other than base are equal to 10 centimeter, मतलब बेस के अलावा बाकी जो तीन साइड जो है ना वो क्या है, हाँ दस दस सेंटीमीटर या इक्वल बोल सकते हैं दस। Then find the area of trapezium when it maximum, find area of trapezium, find area of trapezium when it is maximum, when it is maximum. देखिए पहले क्वेश्चन को देख लीजिए। ट्रेपेजियम के तीन साइड्स जो हैं बेस को छोड़ के क्या है, इक्वल हैं। ट्रेपेजियम में टोटल कितने साइड्स होते हैं, चार होते हैं। ट्रेपेजियम कैसा होता है, दो आमने सामने के दो साइड पैरेलल होता है और दो नॉन पैरेलल होता है, ठीक है। ट्रेपेजियम कुछ इस तरह से बनता है, ठीक है। ये मान लेते हैं कि ए है, ये बी है, सी है, डी है। बेस कितना है आपका, बेस तो नहीं मालूम है ना, बेस को छोड़ के बाकी तीन साइड आपस में क्या है, बराबर है। तो यानी कि ये भी 10 सेंटीमीटर या मीटर है, 10 सेंटीमीटर का है, ये भी 10 सेंटीमीटर का है, ये भी 10 सेंटीमीटर का है, है कि नहीं है। तो हमको क्या निकालना है कि find the area of a trapezium when it is maximum, ठीक है। तो मतलब हमको एरिया ऑफ ट्रेपेजियम पता करना है जब क्या हो, मैक्सिमम। अब ये बताइए एरिया ऑफ ट्रेपेजियम होता क्या है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम किसी को याद है? Half into, half into sum of parallel side into क्या होता है, हाइट होता है। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम जो होता है, लिख भी दे रहे हैं, ठीक है, half into sum of parallel side into क्या होता है, distance between them. Distance between them का मतलब हाइट ही हो गया, ठीक है, इंटू आप हाइट बोल सकते हैं, यही होगा ना। लेकिन सवाल यह है कि इस एरिया को आपको मैक्सिमम करना है, उसके लिए हमको क्या चाहिए, एक तो बेस चाहिए, तभी ना करेंगे सम ऑफ पैरेलल साइड, और बेस मिल जाएगा तो हाइट भी निकल जाएगा। हाँ, तो बेस नहीं दिया है तो क्या कर ले, मान लें आपको। देखिए आप ये बताइए कि एरिया कैसे निकलेगा, आपको बेस चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए। बेस मिलेगा तो बेस और हाइट चाहिए, हाइट निकल जाएगा। अब बेस और हाइट निकल जाएगा ना, तो आप एरिया निकाल लीजिए और उसी एरिया को मैक्सिमम करेंगे। अब देखिए यहाँ पर बोला गया ना, देखिए अलग-अलग बेस के हिसाब से अलग-अलग एरिया आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? मान लेते हैं बेस का वैल्यू 10 आ गया तो कुछ और एरिया आएगा, 20 है तो कुछ और एरिया आ जाएगा, 50 है तो कुछ और एरिया आ जाएगा। लेकिन आपको बताना है कि वो एरिया मैक्सिमम होगा, वो एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू आपको बताना नहीं है, आपको बताना है कि एरिया ऑफ ट्रापेजियम को मैक्सिमम करना है। एरिया ऑफ ट्रापेजियम को क्या करना है, मैक्सिमम करना है। तो वो किस पे डिपेंड करेगा, बेस पे ही डिपेंड करेगा ना, क्योंकि बाकी तो सब कुछ फिक्स है, डिपेंड बेसिकली किस पे कर जाएगा, बेस पर। तो वही बेस निकालने की हम लोग कोशिश करेंगे। अब कैसे निकालें, तो उसको कुछ मान लेते हैं, इसको क्या मान लें, एक्स मान लें, एक्स या कुछ भी जो मर्जी है वो मान लीजिए, क्या मान लें, एक्स मान लें, वाई मान लें, ठीक है ना। चलिए अब यहां से चूंकि परपेंडिकुलर भी तो चाहिए ना, परपेंडिकुलर चाहिए कि नहीं चाहिए? हाँ, परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर चाहिए तो पहले परपेंडिकुलर भी ड्रॉ कर लेते हैं, ड्रॉ कर लें। अच्छा आप लोग ये बताइए कि ये और ये दोनों बराबर होगा कि नहीं होगा? अच्छा ये 10 है, यहां पर ये परपेंडिकुलर है, ये लाइन पैरेलल है, तो ये और ये बराबर होगा कि नहीं होगा? तो ये भी कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर। हमको ये बताइए ये लेंथ और ये लेंथ बराबर होगा या नहीं होगा? अच्छा कैसे बराबर होगा? <laughs> देखिए बराबर होगा ना, वो कनग्रुए, कन, एक तो सिमेट्री से बराबर होगा, दूसरा बता देते हैं प्रॉपर तरीका कैसे बराबर होगा, उसको आपको बराबर लिख वहां पर दिखाने की जरूरत नहीं है बराबर को, हाँ जो आप कन्ग्रुएंट कर सकते हैं। इधर ध्यान दीजिए, ये 90 है, ये भी 90। हम ये ट्रायंगल में यहाँ पर नेमिंग कर देते हैं, इसको एल दे देते हैं और इसको क्या दे देते हैं, एम। इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये 90, ये 90। कॉन्ग्रुएंट का क्या क्या तरीका होता है, एक साइड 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 होता है, लेकिन राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग साइड साइड नहीं देखते हैं, देख भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ पर आरएचएस की बात कर रहे हैं, ठीक है। आरएचएस कंडीशन क्या होता है, देखिए कॉन्ग्रुएंट का क्या क्या होता है कंडीशन, ट्रिपल एस ये होता है, ए एस ए और क्या होता है आरएचएस, यही होता है ना। क्लियर हुआ? अब आपको जिससे करना है उससे कर लीजिए। अब ये वाला यूज तब ना करेंगे जब तीनों साइड मालूम हो, लेकिन क्या ये वाला साइड मालूम है, वही तो पता करना है, तो ये यूज नहीं करेंगे। ये वाला कब पता करते हैं, जब दो एंगल मालूम हो, एक एंगल मालूम है दूसरा नहीं मालूम है। अब एस एस के बारे में हाँ ये वाला कर सकते हैं, लेकिन एस एस ये है कि दो जो दो साइड इक्वल है ना उसके बीच वाला एंगल इक्वल होना चाहिए। अब ये साइड और ये साइड बराबर है, ये और ये बराबर है, लेकिन ये और ये एंगल के बारे में तो जानकारी नहीं है ना। हम कौन सा प्रॉपर्टी यूज करेंगे, आरएचएस। आरएचएस का प्रॉपर्टी क्या होता है, आरएचएस जो होता है किसमें लगता है, राइट एंगल ट्रायंगल में लगता है। किसमें लगता है, जिसके लिए हाइपोटेनस दोनों का इक्वल होना चाहिए। हाइपोटेनस क्या होना चाहिए, हाइपोटेनस के अलावा कोई एक और साइड इक्वल होना चाहिए। राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस इक्वल होना चाहिए और उसके अलावा एक और कोई साइड इक्वल होना चाहिए। अब ये देखिए है कि नहीं है ऐसा, क्या दोनों का हाइपोटेनस इक्वल है, क्या ये और ये साइड इक्वल है कि नहीं है? तो हाइपोटेनस के अलावा एक एक साइड इक्वल मिल गया ना, तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। और कॉन्ग्रुएंट हो गया तो ये और ये दोनों क्या होगा, सेम होगा। अब ये और ये दोनों सेम है तो बताइए क्या होगा, कुछ भी मान लें इसको, ये ए होगा तो ए भी क्या बनेगा, ए होगा, होगा कि नहीं होगा? अब हम लोग बात करते हैं एरिया ऑफ ट्रेपेजियम के बारे में। एरिया के लिए क्या लिख लेते हैं, ए। एरिया क्या होगा, half into sum of parallel side. Parallel side कितना हो जाएगा, एक तो ये वाला साइड हो जाएगा और एक ये वाला साइड होगा। इसका लेंथ टोटल कितना हो जाएगा, एक्स ले लेते हैं। लेकिन आप ये बोल रहे होंगे कि, अ, ये अभी काम किसके लिए किए हैं, ये ए मानने की जरूरत क्यों पड़ा है, ये मानने की जरूरत क्यों पड़ा है, हाइट निकालने के लिए। क्योंकि बेस निकालने के लिए तो आप तो एक्स ऑलरेडी मान चुके हैं, एक्स प्लस टेन हो ही जाएगा। हाइट ही निकालने के लिए माने हैं ना, बताइए हाइट कितना आ जाएगा, कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस लिख सकते हैं सीधे ए स्क्वायर, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? हाफ इंटू, अब ये बताइए यहाँ पर यूज कर लेते हैं sum of parallel side. Sum of parallel side कितना हो जाएगा? ये पूरा कितना है लेंथ है, एक्स है। अब एक्स को मत लिखिए, क्यों मत लिखिए कि जब यहाँ पर ए आपको मिलिए गया ना तो एक्स को नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत होगा, या लिखिए दें? लेकिन आप लोगों को कंफ्यूजन पता है कहाँ पे होगा, जब किसके रिस्पेक्ट में नहीं लिखेंगे तो किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, ए के स्मॉल ए, तो ये बोलेंगे ना कि D A by D A, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको हो जाएगा कि ये ए बोल रहे हैं। फिर आप करिए क्या, इसको बी ले लेते हैं, ज्यादा सही रहेगा, इसको बी ले लेते हैं, हाँ बी ले लेंगे तो कोई दिक्कत, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आपको समझने के लिए ऐसा काम किए हैं कि दो दो बार ए ना बोलना पड़े, क्योंकि एरिया को एक बार ए ले चुके हैं तो ए और ए बोलेंगे ना तो थोड़ा सा एरिया ए है या क्या है उसमें थोड़ा सा दिक्कत हो जाता, इसलिए half into sum of parallel side, sum of parallel side कितना होगा, एक्स को छोड़िए, एक्स बराबर होगा ऐसे कितना, b plus ten plus b होगा कि नहीं होगा, यानी टू बी प्लस कितना आ जाएगा, टेन। तो एक तो टू बी प्लस टेन हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा, साइड दस होगा कि नहीं होगा। यहाँ तक किसी को दिक्कत है तो बताइए। इंटू हाइट कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस बी स्क्वायर, यही होगा ना। तो एरिया बराबर जो हो गया हाफ इंटू, यहाँ से कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, to be plus twenty into क्या आ जाएगा, हंड्रेड माइनस बी स्क्वायर। इधर ध्यान दीजिए सब लोग, इधर बताइए, दो कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, दो से डिवाइड कर लेते हैं तो बी प्लस टेन इंटू कितना हो जाएगा, under root of hundred minus B square. ये आपका एरिया आ गया। अब इस चीज को क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे। किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, बी के रिस्पेक्ट में एरिया को। तो क्या लिखेंगे, डीए बाई डीबी, ठीक है। अब डिफरेंशिएट करिए। अब ये दो प्रोडक्ट है कि नहीं है, तो पहले किसका डिफरेंशिएट कर लें, इसका, इसका डिफरेंशिएट करिएगा तो क्या मिलेगा, वन मिल जाएगा ना, और इनटू क्या हो जाएगा, ये वाला नंबर सौ माइनस बी स्क्वायर, यहाँ पर क्या होगा प्लस। अब ये बी प्लस टेन तो ऐसे ही रहेगा। अब इसका डिफरेंशिएट करेंगे ना, अब इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है बताइए, आप लोग को पहले बता चुके हैं। रूट एफ एक्स का जो डिफरेंशिएशन जो होता है One by two root f x into फिर एफ डैश एक्स, यही होगा ना। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, one by two into hundred minus b square, फिर इसका डिफरेंस अंदर वाला का सौ का तो जीरो होगा और बी स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू से टू कट गया, तो यहां पर कितना आ गया, under root of hundred minus b square, minus आ जाएगा ना, b into b plus ten divided by क्या आ जाएगा, हंड्रेड माइनस बी स्क्वायर। आप चाहें तो एलसीएम भी ले सकते हैं, क्योंकि अब इसको अब अगले स्टेप में हमको क्या करना होगा, इसको जीरो के बराबर करना है। एलसीएम लेंगे तो यहां पर नीचे क्या है, वन है, तो under root of hundred minus क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर, यहां पर क्या आ जाएगा, hundred minus b square minus, ये प्रोडक्ट हो जाएगा ना, minus b square minus ten b, यही होगा। नहीं कटेगा, नहीं कटेगा, नहीं कटेगा, नहीं कटेगा। तो हंड्रेड माइनस क्या आ जाएगा, two b square minus ten b divided by क्या आ जाएगा। अब अगले स्टेप में क्या करना है, जीरो के बराबर कर दे, नहीं अगले स्टेप में करेंगे ना, पहले जीरो के बराबर इस चीज को रख ले रहिए, जो भी डिफरेंशिएट आया है ना उसको वहां पर फैक्टराइज भी आप कर सकते हैं, उससे कोई नहीं है। अब इसके बाद जो है थोड़ा सा इसको ऊपर करेंगे, ठीक है, को पूरा कैसे ऊपर करें, इस पूरा चीज को थोड़ा सा उठाएंगे, देखते हैं कहाँ तक ऊपर जा सकता है। हाँ अच्छा वो तो करेंगे ही, हाँ इसको वहां कर दें, ज्यादा छोटा हो गया। अच्छा एक मिनट एक मिनट रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, ठीक है ना। हाँ थोड़ा सा इसको भी शिफ्ट कर देते हैं, ये जो एरिया माने है ना <laughs> यहाँ पे, ठीक है। अब हो जाएगा ना। अब अगले स्टेप में क्या करना है, इसको जीरो करना है, जीरो ही करते हैं ना। D A by D B किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। जीरो के बराबर करेंगे तो क्या आ जाएगा, hundred minus two B square minus ten B divided by hundred minus zero के बराबर। इसको इधर भेज देंगे तो जीरो हो जाएगा। अब यहां से इधर लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहां से बताइए, इसको जीरो कर लेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, hundred minus two B square minus ten B किसके बराबर आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, आ जाएगा ना। अब इसको माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन लीजिएगा, अच्छा दो कॉमन भी तो ले सकते हैं ना, माइनस टू कॉमन ले लीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि बी स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव बन जाए। तो B square plus five B minus fifty बराबर क्या होगा, zero. B square plus five B minus fifty बराबर जीरो। इसको फैक्टराइज कर लीजिए, B square plus ten B minus five B minus fifty बराबर क्या होगा, जीरो हो जाएगा। B square plus ten B minus five B minus fifty क्या होगा, जीरो होगा। अब यहां से बी कॉमन ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, अरे बी प्लस कितना हो जाएगा, टेन, और माइनस फाइव कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, बी प्लस टेन बराबर क्या होगा, जीरो। तो b minus five into b plus ten किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। तो यहां से करेंगे तो बी बराबर क्या आ जाएगा, फाइव, और बी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस टेन। अब देखिए बी क्या है, आपका लेंथ है, लेंथ कभी नेगेटिव, ये तो वैलिड ही नहीं है ना, लेंथ कभी नेगेटिव नहीं होगा। तो बी बराबर क्या आ गया, फाइव। लेकिन ये तो पता करना होगा ना कि बी जो आया है फाइव, ये लोकल MAXIMA होगा या MINIMA होगा, ये तो काम हमेशा करना है ना। नहीं, क्वेश्चन में पूछा गया मैक्सिमम, देख पॉजिटिव से डब, ये तो बी, जब देखिए सिंगल डेरिवेटिव को जीरो करते हैं तो क्रिटिकल पॉइंट आता है। दो तरीका से कर सकते हैं, या तो डबल डेरिवेटिव से कर सकते हैं या तो लेफ्ट और राइट लेके। चलिए लेफ्ट सिंगल डबल डेरिवेटिव से फिर क्या प्रॉब्लम आएगा पता है, इसको फिर से डिफरेंशिएट करना होगा। ये वाला जो आया है ना, फिर से जो आपके लिए आसान हो वही काम करिए। अब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट ले कर लेते हैं, इधर ध्यान दीजिए, यहां पर क्या रख ले, फाइव, फाइव को लेफ्ट में देखेंगे और फाइव के राइट में। फाइव से छोटा वैल्यू क्या ले लेते हैं, चार ले लेते हैं। हाँ आप वन भी ले सकते हैं, चार भी ले सकते हैं, जो आपको।
क्या ले लें आप? हाँ जीरो भी आप ले सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जीरो लीजिएगा तो ये ऊपर क्या बनेगा? हंड्रेड, नीचे पॉजिटिव है, रूट तो हमेशा पॉजिटिव ही होता है ना। क्लियर हुआ? पॉजिटिव आएगा कि नहीं आएगा? प्लस आएगा कि नहीं आएगा? प्लस आएगा ना। अब बताइए पांच को उधर ले लेते हैं, क्या ले ले? दस ले लें, दस ही ले लेकिन दस लेने पर नो डिफाइन आ जाएगा, पांच ले लेते हैं। ऐसे कोई भी वैल्यू रख लीजिए माइनस आ जाएगा, कोई भी वैल्यू रखिएगा क्या आ जाएगा? माइनस आ जाएगा, ठीक है, करके देख लीजिएगा। अब प्लस ले माइनस जाते हैं तो क्या आता है? पॉइंट ऑफ MAXIMA आता है। ये पांच जो होगा वो क्या होगा? नहीं, आठ है, ग्यारह नहीं ले सकते हैं, ठीक है ना। आप ऐसा वैल्यू लीजिए जहां पर आपको वैल्यू निकालना सही है। तो पांच जो हो गया वो पॉइंट अब क्या आ गया, मतलब इस वैल्यू पर जो हो गया आपको, यानी कि अच्छा किसका वैल्यू आया है पांच, बी ना, तो बी इज इक्वल टू पांच जो होगा वो पॉइंट अब क्या आ गया, MAXIMA आ गया। और देखिए जितना आप ये बताइए कि यहां पर जो है मैक्सिमम एरिया को करना है तो आपको बी को मैक्सिमम करना पड़ेगा या मिनिमम करना पड़ेगा? मैक्सिमम ही करना पड़ेगा ना, इसीलिए MAXIMA आया है। आया है कि नहीं आया है? क्योंकि आप देखिए एरिया को मैक्सिमम करना चाहेंगे तो आप ये इसको तो मैक्सिमम करना पड़ेगा ना, इसीलिए मैक्सिमम वैल्यू आया है। तो बी बराबर क्या आ गया, फाइव। अब एरिया आपको निकालना है तो एरिया मैक्सिमम क्या होगा, अब वैल्यू रख लीजिए, बी का वैल्यू सीधे रख लीजिए पांच, यही ना एरिया आया है आपका, एरिया क्या आया है, यही ना ट्रापेजियम आया है। इसमें किसके जगह पर वैल्यू रख लेंगे, बी का वैल्यू रख लेंगे। तो एरिया मैक्स कितना आ जाएगा, बी प्लस क्या है टेन, यहां पर लिख लेते हैं B plus ten into under root of कितना आ जाएगा, हंड्रेड माइनस बी स्क्वायर। जो भी वैल्यू आता है ना उसको रख लीजिए। यहां पर कितना आ जाएगा, फाइव प्लस टेन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन, अंडर रूट ऑफ कितना आ जाएगा, हंड्रेड माइनस पच्चीस, यानी अंडर रूट ऑफ कितना आ जाएगा, फाइव इंटू यानी पचहत्तर रूट कितना आ जाएगा, थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। यही मैक्सिमम एरिया आएगा। सेवेंटी फाइव रूट क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, यही आपका मैक्सिमम एरिया आ जाएगा।